आग में घी डालने वाली बहू। सोनी एक सुंदर और संस्कारी लड़की थी। उसे घी बहुत पसंद था। नहीं नहीं, खाने में नहीं, आग में डालने में। <laughs> कैसे? चलिए देखते हैं। एक दिन सुबह सुबह, भैया दूध में कितना पानी मिलाती हो? पता भी है, चाय बनाओ तो ऐसा लगता है कि हम दूध वाली नहीं काली चाय पी रहे हैं। दूध का पता ही नहीं चलता।
अरे का दीदी कैसे बात करत हो, हम तो रोज अपने हाथों से ही दूध दूह के लाते हैं, मिलावट का तो हम सपने में भी ना सोच सकत। राम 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 राम, ये का बात करत हो।
दूध वाला वहां से चला जाता है। पब्लिक को पागल बनाता है। दूध में ढेर सारा पानी मिलाकर कहता है कि मैं ऐसा नहीं करता दीदी।
अरे क्या हुआ बहू, क्यों माथा गरम कर रही है सुबह सुबह?
दूध वाले की वजह से दिमाग खराब हो रहा है माँ जी। वहीं तीन चार दिन बीत जाते हैं, लेकिन दूध वाले की कोई खोज खबर नहीं। उस दिन जरा सी बात क्या बोल दी, तब से दूध देने ही नहीं आया।
अरे नहीं बहू, वो दूध वाले की भैंस ना खूंटा तोड़कर भाग गई, इसलिए बेचारा दूध देने नहीं आ पा रहा।
तभी दूध वाला वहां आता है।
भाभी जी हमरा हिसाब कर दीजिए।
भैया क्या हुआ, दूध देने नहीं आ रहे हो? भैंसिया छोड़कर किसी भैंसे के साथ भाग गई क्या? <laughs>
ये कहा दीदी, आप हमारी हालत पर इस तरह मजाक बना रही हो।
अरे नहीं नहीं नहीं, मैं तो बस पूछ रही थी। <laughs> खैर ये लो तुम्हारे बकाया पैसे। वहीं शाम के समय गिन्नी बड़ी ही उदास परेशान बैठी होती है। ये गिन्नी को क्या हो गया? ऐसे तो भाभी भाभी करके सारा दिन परेशान करती थी, मुझे एक पल चैन से बैठने नहीं देती थी। ऐसा क्या हो गया, पता तो लगाना ही पड़ेगा। वहीं कुछ देर बाद जब सभी साथ में शाम की चाय पी रहे होते हैं, गिन्नी क्या हुआ, उदास क्यों बैठी हो? कुछ नहीं भाभी, मैं तो नॉर्मल हूँ। अच्छा, वैसे आज तुम्हारे रिजल्ट आया ना, बताया नहीं घर वालों को?
अच्छा, आज तेरा रिजल्ट आया क्या गिन्नी? टॉप किया कि नहीं?
किया ना टॉप। अरे सारा दिन मेरी ननद मोबाइल लेकर इतनी पढ़ाई करती थी, टॉप कैसे नहीं करती? टॉप किया है मेरी ननद जी ने पूरी क्लास में। अरे नहीं, ये भाभी ना आग में घी डालने से बाज नहीं आती। गिन्नी बुरी फंसी आज तो तू।
अच्छा, ये तो बड़ी खुशी की बात है, तो अव्वल आई है।
अरे पूरी बात तो सुन लो, नीचे से टॉप किया, ऊपर से नहीं। सौ में से शून्य दशमलव निन्यानवे यानी कि ज़ीरो पॉइंट नाइन्टी नाइन परसेंट आए।
ये क्या कह रही है बहू तू, मेरी बेटी तेरी तरह थोड़ी ना है।
अच्छा, यकीन नहीं आता आपको तो पूछ लो ना अपनी लाडली से।
भाभी सच कह रही है। जिसके बाद बेचारी गिन्नी को कॉलेज में फेल हो जाने के कारण घर में बहुत डांट पड़ती है। वहीं वो अपनी भाभी से बिल्कुल भी बात नहीं करती। आखिर इनको मेरे फेल होने वाली बात का पता कैसे चला? अच्छा हुआ मैंने उसके कमरे में रखा हुआ रिजल्ट देख लिया था। ऐसे ही एक दिन।
आप हमेशा पड़ोसी के कुत्ते को क्यों छेड़ते रहते हो? कभी काट लिया तो?
कैसी बात करती हो भाग्यवान, वो तो मेरे साथ खेलता है और मुझे मजा आता है उसे परेशान करने में।
वहीं शाम के समय ससुर जी लहूलुहान होकर घर आते हैं।
अरे क्या हुआ ये? आपको इतनी चोट कैसे आ गई?
डॉक्टर डॉक्टर को बुलाओ जल्दी से।
हाँ हाँ बुला रही हूँ। अरे गिन्नी, कॉल करके डॉक्टर को बुला। अब बताइए ये सब कैसे हो गया?
वो पड़ोसी का कुत्ता है ना टॉमी, उसी ने काट लिया।
पापा जी, आप तो कहते थे कि वो आपके साथ बड़ा ही फ्रेंडली है, क्या हुआ? पता है माँ जी, पापा जी कुत्ते के सामने हड्डी लेकर खड़े होकर उसे एक घंटे से हड्डी के लिए लालच दे रहे थे, जिस वजह से उसने पापा जी को काट लिया।
तुझे कैसे पता चला बहू?
पड़ोसन का मैसेज आया था मोहल्ले के व्हाट्सएप ग्रुप पर।
कितनी बार मना किया है लेकिन मेरी तो कोई सुनता ही नहीं। कमरे में चलिए फिर बताती हूँ आपको।
फिर क्या, एक तो पहले ससुर जी को कुत्ते ने कुत्ता <laughs> सॉरी कुत्ते ने काटा और फिर सासू जी ने कुत्ता आ, <laughs> सोनी को ये सब देखकर बड़ा मजा आ रहा था। शाम को सोनी जब सब्जी लेने मार्केट जाती है। भैया ये आलू कैसे दिया?
पचास का किलो।
तीस का किलो लगा दो ना।
अरे नहीं मैडम, नहीं होगा।
फिर रहने दो। फिर सोनी सब्जी लेने आगे बढ़ती है और कुछ देर में वो सब्जी और बाकी सामान लेकर लौटने लगती है।
अरे मैडम, इला तीस का किलो ले लो आलू।
क्या हुआ? तुम्हें तो घाटा हो रहा था ना तीस का किलो देने में, नहीं बिका क्या? बेचारा सब्जी वाला शर्मिंदा हो जाता है और सोनी वहां से निकल लेती है। वहीं घर पर पड़ोसन आई हुई होती है। अरे बहू तू आ गई, अगले महीने निक्की की शादी है, जरूर आना। हाँ हाँ वो सब तो ठीक है, लेकिन इतनी जल्दी शादी क्यों? उसे तो डॉक्टर बनना था ना। नीट का पेपर देखकर चक्कर आने लगे क्या? <laughs> हाँ हो सकता है, बेचारी है भी तो काफी कमजोर। <laughs> विमला जी ये सब सुनकर शर्मिंदा हो जाती है। बहू मैं चलती हूँ, और भी जगह तो काट देने हैं। अच्छा बहन जी नमस्ते।
सोनी, ये क्या बदतमीजी थी?
माँ जी मैंने तो सच ही कहा ना, हमारे जिगर जी, देवर जी और गिन्नी के कंपेयर में विमला आंटी कितनी डींगे हाँकती थी। जिगर जी ने मुझे सब बता दिया था तो मैंने भी मौका पाकर चौका मार दिया। वैसे माँ जी इनकी गिन्नी है बहुत मोटी, कौन सा दूल्हा शादी के लिए माना होगा?
फिर दोनों सास बहू हंसने लगती है। ऐसे ही दिन बीतते हैं। वहीं सोनी की आग में घी डालने की आदत समय के साथ बढ़ती ही जाती है। एक दिन सास फंक्शन में जा रही होती है। माँ जी, ये साड़ी पहनो ना, ये आप पर खूब जचेगी।
अरे नहीं नहीं, वो काफी हल्की सी लग रही है। मैं तो अपनी ये भारी वाली साड़ी ही पहनूंगी।
लेकिन वो आप पर अच्छी नहीं लगती और काफी पुरानी भी हो गई है।
अरे जो भी हो, आज मैं इसे ही पहनूंगी।
फिर सास जैसे ही तैयार होकर फंक्शन के लिए घर से बाहर जाने लगती है। माँ जी, थोड़ा रुक कर जाओ, जिगर जी आ जाए तो आप उनके साथ ही चली जाना।
आ, हाँ ये भी ठीक रहेगा, तब तक मैं यहीं बैठती हूँ।
फिर जैसे ही सास सोफे पर बैठने जाती है, चर्र की आवाज के साथ उनकी साड़ी फट जाती है और बहू मुंह पर हाथ रखकर हंसने लगती है।
ये क्या, इसे भी अभी फटना था। बहू जा तेरी साड़ी लेकर आ।
क्या हुआ माँ जी, आप तो आज किसी भी सूरत में यही साड़ी पहनकर जाने वाली थी ना, और ये तो कितनी टिकाऊ साड़ी थी, फट कैसे गई? <laughs> अच्छा हुआ फंक्शन में नहीं फटी, वरना आपकी तो महफिल में शोभा बन जाती। <laughs>
आग में घी डालना कोई तुझसे सीखे बहू। एक इंसान जख्मों पर मरहम लगाता है और तू तो घाव को और गहरा करने में लगी रहती है। जा जल्दी साड़ी लेकर आ।
फिर सोनी वहां से चली जाती है और सास को दूसरी साड़ी लाकर देती है, जिसे पहनकर वो फंक्शन में जाती है। वहीं अब सभी घरवाले सोनी की आग में घी डालने वाली आदत से काफी परेशान हो चुके थे। वो आए दिन किसी न किसी के जख्मों को अपनी बातों से और गहरा करने में लगी रहती। ऐसे ही एक दिन जब सभी फैमिली एल्बम देख रहे होते हैं।
हमारा परिवार साथ में कितना अच्छा लगता है।
अच्छा लगेगा भी क्यों नहीं, हमारे घर में एकता जो है।
हाँ पापा, और एकता में ही बल है। अच्छा
अच्छा क्या भाभी, हमारा परिवार आपके घर वालों की तरह नहीं है। कोई लंदन में रहता है तो कोई सऊदी में, घर में तो किसी को रहना ही नहीं है।
अभी मैं तोड़ती हूँ इनकी एकता, जो इतने बड़े बड़े प्रवचन दे रहे हैं। तभी सोनी वहां एक कॉकरोच लाकर छोड़ देती है। कॉकरोच को देखकर सभी डरकर अपने अपने कमरे में भाग जाते हैं और कुछ देर बाद जब कॉकरोच के जाने के बाद सब इकट्ठा होते हैं। <laughs> इतनी कमजोर है आप लोगों की एकता, एक कॉकरोच के डर से ही टूट गई। <laughs> सोनी की इस बात से सभी को बहुत गुस्सा आता है और पूरा परिवार मिलकर ये ठान लेता है कि अब बहू को सबक सिखाना ही होगा। सोनी किचन में खाना बना रही होती है।
हम्म, खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही है भाभी।
मैं खाना बनाऊं और ढंग का ना बने, <laughs> ऐसा तो हो ही नहीं सकता। अरे बड़े बड़े बावर्ची मुझसे सीखने आते हैं कि कैसे खाना बनाना चाहिए।
अरे वाह, ये तो अच्छी बात है।
वहीं खाने के समय,
ये खाना किसने बनाया है? कितना बेकार स्वाद है इसका।
भाभी ने ही बनाया है। ये क्या भाभी, आप तो कह रही थी कि बड़े बड़े बावर्ची आपसे सीखने के लिए आते हैं, आप इसी की क्लास देती हो?
इसी तरह अब सोनी के हर काम में, हर बात पर कोई ना कोई उसके सामने आग में घी डालने का काम करता। ऐसे ही अगले दिन,
बहू, छत पर क्यों जा रही है?
माँ जी ये कपड़े फैलाने।
छत पर मत फैला, पंछी आते हैं पूरे कपड़े गंदे कर देंगे।
हाँ बेफिक्र रहो माँ जी, आपकी बहू है ना, मेरे होते हुए कोई कुछ नहीं कर सकता। वहीं शाम को जब सोनी कपड़े लेने जाती है तो देखती है कि पंछियों ने सारे कपड़ों पर पट्टी कर दी थी। दूसरी छत से पड़ोसन,
अरे सोनी, कपड़े ढंग से छूटे नहीं थे क्या, जो पंछियों को मेहनत करनी पड़ गई?
इसकी तो छोड़ो, क्या ही बोलूं, गलती तो मेरी ही है। हर समय आग में घी डालूंगी तो घर वाले क्या, बाहर वाले भी ताना ही मारेंगे ना। इन छोटी मोटी गतिविधियों से सोनी समझ जाती है कि किसी के बुरे समय में आग में घी डालकर बातों का मजा लेना अच्छी बात नहीं है, और फिर वो कभी भी ऐसा नहीं करती।